तो नमस्कार हम है इस समय परधान जी हरकरण सिंग जी के साथ ये ग्राम है एडा जिश्चिक बागपत यहां से वो परधान पत के लिए निव्ट किये गए है अब हम उनसे बात करेंगे विकास कारियों की कि उन्हें किन विकास कारियों के लिए चुना गया है वो किन विकास कारियों को प्रात्मिक्ता देंगे और क्या क्या विकास के कारियों होंगे चलिए उनसे बात कर लेते हैं परदान दी अब तक इलक्षन लडाते थे इस बाद लडाते लडाते खुद ही लडाते लडाते खुद ही लडाते जीता सकते हैं उनके खुद गा जीतना कोई बड़ी बात नहीं होता है सर इस जीत के पीछे कारण यही था जी एक तो पानी का पानी की बहुत समश्चा है यह कम से कम 80-90 फुट पर जाया करके जोया है पानी है बहुत दी ज्यादे समश्चा पानी है और शिक्षा की भी सबसे पिछे हैं अच्छा जी क्योंकि बागपत पांच किलोमेटर है टट्री दो किलो मुटर है यह भी यहां शिक्षा की बहुत कर दो इन मुद्दों को लेकर आपने चुनाव लड़ा है इन पर आपका मुद्दों को बात कर लेकर है सबसे पहले शिक्षा पर ही बात करते हैं किकने स्कूल है सर्य पर हमारे यहां हमारे इस स्कूल है यह प्यां प्लाइट को आपके शाश्मकाल में किया हanka बाग इससे बदलाव करताऊ नहींしてऊ बदलाव करने की कोशिश की जाएगी की बदलाव हो पढ़ाई हो शिक्षा हो उसको आगे बढ़ाया जाएगीौ गरीबों को बच्चों को जो भी मिलना यह वो मिलना चीए हूँ जो मिलना चीए। हाँ है सुविधा लेकिन मिल नी रही? सर हम समझे हरकरण जी के साचनकाल में मिड़े मिल प्रोपर रूप से मिलागा खाने की क्वालिटी बूछ होगी? पिलकुल तरही मिलेगी एक और नहीं खाना खाना काऊगा अरे क्या बात है मिड़े मिल की सुईधा पूरी-पूरी होगी और उसका खाना उच्क्वालिटी का होगा हमारे हडगन जे कहना है कि मैं भी महीं खाऊंगा फिर खाना जी क्योंकि क्वालिटी उसकी बढ़िया वाली होगी सर गाव में कोई लाइबरेरी है प्राइबेट प् प्रदान जी के विचारों में विकास के कार्यों में लाइबरेरी भी साबिल है जिसको करने का ये पूरा प्रेतन करेंगे चली जब बात शिक्षा की हो रही है तो साथ में खेल कुछ जरू आता है ऐसी नोजवानों की मांग रहती है हर गाव में वो सकता है यहां भी होगी तो चली हम इस रिशेब से बात कर लेते हैं पड़ान जी गाव में खेल कर मैदान है कोई नहीं है तो फ्लीकल घाल विदान भी है तो खेल मैदान भी है तो खेल मैदान है पहले से उसकी क्या स्थितिय एक है कि जोढ़ा पांड़ा जा रहा है अच्छा जी बांड़ा विद तो क्या प्रोपर रुप से खेल का मैदान अब बन जाएगा जहां पर सिर्फ खेल होगा, खेल होगा मापत, दो गाहों है हमारे दुडबा और अहेडा, दो गाहों है, देखिए खेल का मैदान तो है, लेकिन वो खेल का मैदान होने के बावजूद भी नहीं है, अब वो खेल खेल का मैदान खेल का मैदान ही बनेगा और उसको बढ़िया बनवा जाएगा और आगे उस पर स्पोर्ट्स खेल वगरा चलते रहेंगे ऐसा पदान जी का कहना है हमारे सर पेंशन तो सभी की बनी होगी या कुछ रही है बहुत ही कम बहुत कम बनी बहुत कम बनी अब तो बन जाएगी बनने की बहुत हमरे यहां लेडी पटवारी है अच्छा यह वह कुछ काम ही नहीं कर चलिए वह महिला को आगे ला रहे है वह तो कोई विशय नहीं है पर विशय यह है देखे जो भी महिला पटवारी जी है मेरी रिक्वेस्ट है आप हमसे बड़ी है कि परदान जी काम करना चाहते है तो प्लीज उनका साथ दीजिए देखे जब तक परसासन साथ ने देगा आप भी परसासन का एक हिस्सा हो तब तक अकेले परदान कुछ नहीं कर सकते तो अपसे हाज जोट के रिक्वेस्ट है आज टेख नुज के माधियम से तो प्लीज जो भी आपका काम है आप कीजिए जो परदान जी का काम है परदान जी करेंगे तब ही हमारे गावों के वि अब बन जाएगा कोशिस करूंगा कोशिस करेंगे लेकि सरकार यह खैजिए तर समिशान का पैसा नहीं मिलता लेकिन जमीन खरीद के कोशिस करेंगे कोशिस करेंगे मुझे अच्छी वाइव पोजिटिव वाइव आ रही है सर की तरफ से कि शम्शान घाट बनवाएंगे वो हमारा अंतिम सत्थ होता है बनना चीए वो वहाँ पर सुधाय बैठने की सुधा पानी की सुधा इंटर लोकिंग हो च्छा थो बाउंडर यह होना चीए सम्शान घाट में सभी गवं में होना चीए परदान जी मुझे लगता है अपनी सासन काल में वह 100% करा देंगे हम बिल बढम यहन जी उम्मिद करते हैं कि अपने सर बहुत बढ़िया बात है परदान जी अमें बता रहे हैं तो इनका कहना है कि वहां से तो मुश्किल ऐसा लग रहा है कोशिस की जाएगी हो जाए आपनी तरफ से कुछ कर सकते हैं गरीबों के लिए जो बेरोजगाज के घर नहीं है तो इनकी कोशिस होगी कि उनके आशाने हो कुछ आवाज से योजना आती है तो वह आप तक पहुंचेगी जी और तूट-फूट है वो देखेंगे प्रदान जी अपने इस तरफ से कुछ करा सके तो यह हमारे सामने न्यूज पर कह रहे है कि उसकी कोशिस की जाएगी जी सर खेल का मैदान का आपने मुझे बताए दिया यहां पर पानी की नि में पानी की जी जी गाओं का त्लाव की कंडिशन कैसी से तालाव तो योड़ है वो सरकार चया दी टीक है फिर वो तालाव की पोशिशन बहुत ख्राब है गंदगी अटी पड़ी है ने ने हमारे फिर पढ़ चल जा जाए आगा बढ़ी है जगा तो अकसर गाओं में मैं वह बता रहे हैं कि हमें सॉंद्रियकर्ण करना है इस बार तालाव का चार उतरफ इंटरोकिंग वगएरा करके कुछ पेल लगाकर ताकि आगे कटाउन ना किया जासे तो ऐसा आपके अज़न्डर का किया जाएगा तो देखे दोस्तों लाइबरेरी का किया जाएगा खेल कु जाएगा तालाब का सुंद्रेकरण होगा सड़के बतारे दूस से पहले से नहीं होगी तो और दूस हो जाएगी नालिया सर सफाई की क्या पोजिशन है गाउने सफाई की पोजिशन यह है यह फिर वही बात है कि सफाई वाले दो हमारे गाउं पर चुटे हुए एक सफाई सबसे ज़्यादे जरूरी चीज है वो नहीं होगी तो विकास कैसे होगा फिर तो जिस काम के लिए पैसा है तो प्लीज वो काम जरूर कीजिए क्योंकि आपको गौशन उसका पैसा दे रही है अकेले परदान जी कुछ भी नहीं कर पाएंगे परसासन का भी साथ चाहिए और गाउं का भी साथ चाहिए सर आप सभी बातों के पोजिटित द्वाब दे रहे हैं जाडू पड़ू सब बनवागत तैयार करा के फावड़े रखे जाडू रखे ठेल लिए अब काम करने ओने नहीं तो प्राइवेट आदमी लगा है नाले साफ रहने के लिए अभी दरूर कोई गाउम में सामुदा स्वास्टेकेंद्र है जो गेटम बड़े आच्छा है वो उसकी क्या पोजिशन अब क्या पोशिशन बहों जाएगा अब देखो कोशियों कि यह कि इसको बहुत ही अच्छा बनाया जाए अच्छा बनाया जाए डाक्टर भी बैठे पांचु साल बैठेगा बिलकुल पां साल बैठता रहेगा ऐसा हमारे परदान जी का कहना है तो यह इस तरह का गाउं देना चाहते हैं ऐसा विकास करना चाहते हैं सभी बात को जवाब आपने सुन लिये हैं खेल के मैदान को लेकर हो वो बना जाएगा उसकी कोशिश होगी पूरी लाइबरेरी नायलियों की सफ की शमशान घाट का जरूर किया जाएगा जैसा हमारे परदान जी का कहना है ये सबी चीज़े की जाएंगी ऐसा इनकी तरफ से बादा है लेकिन बात में अन्त में बात फिर वो ही आती है कि परसासन का साथ चाहिए गामादों का साथ चाहिए तो चलिए हमें कुछ इंतिजार करना होगा तब तक जब तक कि विकास के काईड़ों का आगाज नहीं होता और वो अंजाम तक नहीं पहुंचते हैं हम छे मेन या साल बर बाद एक बार फिर आएंगे देखेंगे कि विकास के काईड़ों कि इतनी गती मिली हैं और किन कामों का आगाज हुआ है कौन से काम अपने अंजाम तक पहुंचे हैं इसके लिए हमें थोड़ा इंतिजार करना होगा सर आपने इतना वक्त दिया इसके लिए धन्यवाद मुझे एक बात फिर्जे सर बदाई हो आपको लगसं जीतने के लिए मैं आज तरिया पनूसे राज और कैमरे पर है मेरे साथ गौरव कुमार